भारत में अनेकों महापुरुषों ने जन्म लिया जिन्होंने अपने ज्ञान और गुण के कारण भारत का सदैव मार्गदर्शन किया तथा भारत को आगे बढ़ाने में अपना योगदान प्रदान करते रहे। उन्हीं अनेकों महापुरुषों में से एक महापुरुष थे जिनका नाम था विदुर। वेद व्यास जी द्वारा रचित महाभारत ग्रंथ, जिसमें दिए गए सूत्र और प्रसंग आज भी हमारे श्रेष्ठ जीवन के लिए आधार माने जाते हैं। वैसे तो महाभारत में अनेकों ऐसे पात्र हैं जो हमारे जीवन के लिए प्रेरणादायक स्रोत बनते हैं, लेकिन उन्हीं पात्रों में से एक ऐसे भी पात्र हैं जो कि एक दासी के पुत्र हैं। उनका नाम है विदुर। दासी पुत्र होते हुए भी महाभारत में इस महान पुरुष की महत्वपूर्ण भूमिका रही। यह दासी पुत्र अपने ज्ञान, गुण और नीतियों के बल पर कौरवों के महामंत्री बने। महामंत्री विदुर ने एक पुस्तक की रचना की जिसे विदुर नीति के नाम से जाना जाता है। इस पुस्तक में अनेकों ऐसी नीतियां एवं प्रसंग हैं जो मानव समाज की भलाई तथा उनके मार्गदर्शन के लिए आज भी आवश्यक एवं उपयोगी मानी जाती हैं। महाभारत में एक समय जब महाराज धृतराष्ट्र बहुत व्याकुल थे और उन्हें नींद नहीं आ रही थी, तब उन्होंने अपने महामंत्री विदुर को बुलवाया। कुछ समय बाद विदुर महल में पधारे और महाराज से पूछा। तब धृतराष्ट्र ने विदुर से कहा कि मेरा मन बहुत व्याकुल है। जब से संजय पांडवों के यहाँ से लौटकर आया है तब से मेरा मन बहुत अशांत है। यह सुनकर विदुर ने महाराज धृतराष्ट्र को एक महत्वपूर्ण नीति बताई तथा उन्होंने बताया कि जब ये चार बातें किसी भी पुरुष या स्त्री के जीवन में घटित होती है तो उनका मन अशांत हो जाता है, चाहे वो कहीं भी क्यों न चले जाएं, उनका मन शांत नहीं होता। उनकी रातों की नींद उड़ जाती है और वैसे व्यक्ति सदैव अशांत रहते हैं। वो चार बातें इस प्रकार है। नंबर एक, विदुर ने धृतराष्ट्र से कहा, यदि किसी व्यक्ति के मन में काम भाव जाग जाए तो उसे नींद नहीं आती। जब तक कामी व्यक्ति की काम भावना तृप्त न हो जाए तब तक उस व्यक्ति का मन अशांत रहेगा तथा उसकी रातों की नींद भी उड़ जाएगी। काम भावना व्यक्ति के मन को अशांत कर देती है और ऐसे व्यक्ति का कहीं भी मन नहीं लगता, वह सदैव अशांत रहता है। यह भावना स्त्री तथा पुरुष किसी में भी हो सकती है और ऐसी परिस्थिति में इंसान का मन अशांत होता है तथा उसकी रातों की नींद स्वयं अपने आप ही उड़ जाती है। दूसरी बात होती है दुश्मनी। यदि किसी स्त्री या पुरुष की दुश्मनी किसी धनवान या किसी बलवान व्यक्ति से हो जाए तो ऐसा व्यक्ति सदैव भय के माहौल में जीने लगता है। निर्बल और अर्थहीन होने के कारण उसे सदैव अपने प्राणों का भय बना रहता है। उसे ये डर बना रहता है कि न जाने कब शत्रु उस पर टूट पड़े और कब उस पर कोई नई मुसीबत आ जाए। उसे हमेशा ये डर सताता रहता है कि बलवान शत्रु की वजह से उसे कोई अनहोनी न हो जाए, उसे कोई नुकसान न पहुंच जाए। तीसरी बात, यदि किसी व्यक्ति का सब कुछ छिन गया हो तो उसकी रातों की नींद उड़ जाती है। ऐसा इंसान ना तो चैन से जी पाता है और ना ही चैन से सो पाता है। ऐसी परिस्थिति में वो इंसान सदैव इसी जुगाड़ में लगा होता है कि कैसे भी करके उन चीज़ों को दोबारा से पाया जाए, कैसे भी करके उन चीज़ों को दोबारा से हासिल किया जाए। जब तक दोबारा से वह अपनी चीज़ों को प्राप्त न कर ले तब तक ना ही तो ऐसे व्यक्ति शांत बैठते हैं और ना ही उन्हें नींद आती है। नंबर चार, यदि किसी व्यक्ति की प्रवृत्ति चोरी की है और जो चोरी करके ही अपनी आवश्यकताओं को पूरा करता हो, जिस व्यक्ति को चोरी करने की आदत पड़ जाती है ऐसे व्यक्ति सदैव दूसरों के धन को चुराने की योजनाएं बनाते रहते हैं।
चोर हमेशा रात को चोरी करता है और दिन में वो इस बात से डरता है कि कहीं उसकी चोरी न पकड़ी जाए। वो सदैव इसी उलझन और परेशानी में जीता रहता है। लोगों को देखकर बहुत कुछ सीखा जाता है। यदि आप भी कुछ सीखना चाहते हैं तो लोगों के उम्र तथा उनकी परिस्थिति को ध्यानपूर्वक देखकर आप बहुत सी बातों का अंदाज़ा लगा सकते हैं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।